आज का हम लोग का पहला प्रश्न है, यदि a plus B plus C बराबर सिक्सटीन और A B plus B C plus C A बराबर ट्वेंटी एट है तो A cube plus B cube plus C cube minus three A B C का मान क्या होगा। हम लोग जानते हैं कि A cube plus B cube plus C cube minus three A B C का फार्मूला होता है A plus B plus C into A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A। लेकिन इस प्रश्न को हल करने के लिए हम लोग बार बार इतना लंबा फार्मूला नहीं लिखेंगे। हम लोग A plus B plus C को x के रूप में लिखेंगे, A square B square C square को y के रूप में लिखेंगे और A B B C C A को z के रूप में लिखेंगे। अब इतना लिखने के बाद हम लोग x Y Z के बीच एक संबंध याद रखेंगे और उसी का प्रयोग करते हुए इस प्रकार के प्रश्न को हल करेंगे। तो हम लोग का संबंध होगा x square is equal to y plus two z, यानी कि जब भी इस प्रकार का प्रश्न होगा उसमें a plus B plus C, A square B square C square, A B B C C A किसी तीन में से दो का मान देगा, तीसरे का मान ज्ञात करके हम लोग इस प्रश्न को हल कर लेंगे। तो यहाँ हम लोग के पास है a plus B plus C का मान सिक्सटीन है, यानी हम लोग कह सकते हैं कि x का मान सिक्सटीन है और यहाँ x square है तो x का स्क्वायर यानी सिक्सटीन का स्क्वायर हो जाएगा दो सौ छप्पन बराबर y, y यानी A square plus B square C square नहीं मालूम है, यानी y का ही मान ज्ञात करना है। जबकि टू जेड, z का मतलब z का मतलब है A B plus B C plus C A, यहाँ से लेंगे हम लोग z का मान, तो z हो जाएगा टू इंटू जेड का मान, तो अठहत्तर में दो सौ गुना करेंगे हम लोग का हो जाएगा आठ दूना सोलह, सात दूना चौदह, एक पंद्रह। अब इस एक सौ छप्पन को यहाँ लाएंगे तो ये माइनस में हो जाएगा एक सौ छप्पन, घटेगा आ जाएगा सौ, यानी कि हम लोग कह सकते हैं y का मान हो गया सौ। अब यहाँ हम लोग मान को रख करके इसको हल कर लेंगे। x, x यानी a plus B plus C का मान, a plus B plus C मतलब सोलह, सोलह हो गया, वाई, वाई मतलब A square plus B square plus C square, तो वाई का मान यहाँ हम लोग का सौ आया है, लिख देंगे सौ, माइनस जेड का मान, जेड यानी A B minus B C minus C A, यानी कि यदि माइनस को कॉमन करें तो A B plus B C plus C A अठहत्तर, लिखेंगे अठहत्तर, ये हो जाएगा हम लोग का सोलह, सौ और अठहत्तर घटाएंगे बाईस, इसको हम लोग गुना करेंगे हम लोग का आ जाएगा तीन सौ बावन, यानी कि A cube plus B cube plus C cube minus three A B C का मान होगा बावन, तीन सौ बावन, ऑप्शन नंबर बी। हम लोग का अगला प्रश्न है, यदि A plus B plus C बराबर nine, A square plus B square plus C square बराबर उनतीस, तो A cube plus B cube plus C cube minus three A B C का मान क्या होगा। अभी हम लोग देखे थे कि इसको हम लोग किस रूप में लिखेंगे, x into y minus z के रूप में, जहां संबंध था हम लोग का x square y plus two into z. अब x का मतलब था a plus B plus C, यानी a plus B plus C का मान नौ, तो स्क्वायर करेंगे तो हम लोग का हो जाएगा इक्यासी। y, y किसको माने थे, स्क्वायर वाले को, यानी a square plus B square plus C square, इसको हम लोग y माने थे, तो यहाँ उनतीस है, लिख देंगे उनतीस plus two z, two z, z का मतलब z बराबर हम लोग का था A B plus B C plus C A, ये हम लोग का z था। अब इस उनतीस को यहाँ लाएंगे तो साइन चेंज हो जाएगा, ये हो जाएगा हम लोग का नौ दो ग्यारह बावन, यानी टू जेड का मान आ गया बावन, दो से काट देंगे छब्बीस, तो जेड का मान हो गया हम लोग का छब्बीस। अब यहाँ हम लोग मान रख देंगे तो x का मान, x यानी a plus B plus C nine, y का मान, y यानी a square plus B square plus C square उनतीस, उनतीस माइनस z का मान, z यानी a B plus B C plus C A, यहाँ हम लोग का छब्बीस आया है, छब्बीस नाइन, ये हो जाएगा हम लोग का तीन, नौ तिया सत्ताईस, यानी a cube plus B cube plus C cube minus three A B C का मान होगा twenty seven, option number B.